हेलो दोस्तों कैसो आप सब उम्मित करोंगा आप सब अच्छे होंगे आज के इस वीडियो में बात करेंगे मेडर्मा कीरीम के बारे में यह क्रीम को विन मेडिकेर प्राइवेट लिमिटेड नाम का कमपनी बनाती है और यह क्रीम काफी लोग यूज करते हैं यह क्रीम से आप कोई भी दाग पिंपल्स का दाग जले कटे पुराने निशान स्टेच मार्क्स का दाग बहुत सारे दाग जो है आप हटा सकते हैं और इसी के लिए लोग यूज भी करते हैं यह क्रीम को यह क्रीम थोड़ा महंगा जरूर है लेकिन इसका रिजन काफी अच्छा मिलता है इसका रिजन यह है क्योंकि यह क्रीम में जितने भी इंग्रीडियंस है वो सारे नेच्रल है इंग्रीडियंस के अगर हम बात करें तो यह क्रीम वाट ओनियन का रस होता है, इसके अलावा बल्ब एक्टरक्ट है, लेसी थीन है, मेथिल पाराबेन है, स्वर्बीक एसीट है, पेंथिनॉल है, इसके अलावा और भी कई इंग्रिडियन्स, और सबसे अच्छी बात यह है, ये क्रीम में फ्रेग्नेंस भी शामिल है, ये क्रीम का 10 10 ग्राम का भी पेक आता है, और 20 ग्राम का प्राइस लगबख 400 इंडियन रुपीज तक है, और 20 ग्राम का पेकिंग का आपको लगबख 800 रुपीज तक लग सकता है, अब हम बात करते हैं, ये क्रीम को कब यूज़ करना चाहिए, तो देखिए, अगर आपके चेहरे पे पि पिमपल्स को रोक सकते हो, डॉक्टर्स, एक्सपर्ट्स का ये कहना है, ये क्रीम को जब आप लगाएंगे, वो आपका पिमपल्स को आने से रोक देगा, इसके अलावे कोई भी जले कटे का निशान है, तो आप ये क्रीम को लगा के उसे हटा सकते हो, इस्टेच मार्क से उसको भी हटाया जा सकता है, सरजरी के वज़े से दाग होता है कई लोग में, उसको भी आप हटा सकते हैं, टाके का दाग को भी आप ये क्रीम से कुछ हट तक हटा सकते हैं, क्योंकि टाका का जो दाग होता हो जल्दी हटता नहीं, लेकिन ये क्रीम से आप उसको थोड़ा यह क्रीम आपका स्कीन को सौफ्ट बनाने भी मदद करता है अब हम बात करते हैं यह क्रीम को कितना बार लगा सकते हैं दो या तीन बार आप दिन में यह क्रीम को लगा सकते हो यह क्रीम का रिजल्ट आपको स्टार्टिंग के वन वीक में ही देखने को मिल जाए जिनकी बहु को सूट नहीं करता है तो हो सकता है आपका स्कीन में जलन हो आपका स्कीन पतला हो जाए आपका स्कीन लाल हो जाए इस तरह का साइड इफेक्ट हो सकता है अगर साइड इफेक्ट होता है तो आप ये क्रीम का यूज करना बंद कर इसके अलावा आपको ये साउधानी रखनी ह आख में ने लगा सकते, नाक में, मुह में जाने से आपको रोकना होगा, छोटे बच्चे को यूज नहीं करना चाहिए, प्रेगनेंट वीमन या जो बच्चों को दूद पिलाती हैं, उनको भी यूज नहीं करना चाहिए, आप में से कोई अगर यूज करना चाहते हैं, तो make sure आप पहले डॉक्टर से बात करिए, उसके बाद ही यूज करिए, तो आज की वीडियो में इतना ही, I hope ये वीडियो आपके लिए इंफरमेटिव रही होगी, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा, क्योंकि इस तरह की इंफरमेटिव वीडियो आपको आगे भी मिलते रहेंगे, मिलता हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखे अपना, थिंक्यू सो मच पू वाचिंग